दार जिले के सुसारी में एक निजी प्लाट के खुदाई के दौरन सोना चांदी निकलने के सूचना पर वहाँ पर भाड़ी भीड जमा हो गई हाला कि जब तक पुलिस मौके पर पहुँची तब तक वहाँ पर पुलिस को कुछ नहीं मिला वही पुलिस ने पूस्ताच के लिए भी लोगों को बुलाया लेकिन पुलिस के हाथ कोई सुराग नहीं लगा मकान के खुदाई के दोरण चांदी या सोना निकला है लेकिन चार दिन बाद सोसल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें लोग ट्रॉली में भरी हुई मिट्टी में से कुछ ढूटते हुए दिखाई दे रहे हैं वही एक व्यक्ति कुछ अपनी जेब में रखता हुआ भी दिखाई दे रहा है पुलिस इस पूरे वीडियो को मामले में भी बताया जा रहा है कि तफदीश कर रही है लेकिन पुलिस के हाथ वीडियो वाइरल होने तक कुछ हाथ नहीं लगा था यह घटना 16 फरवरी की बताई जा रही है कुछ ही टी आई ने बताया कि मामला जानकारी में आयर हकी सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची वही मकान प्लाट मालिक में साड़े तीन किलो चांदी ठाने पर आकर जमा की है उन्हें जब पता लगा कि जमीन में से निकला हो सोना चांदी सरकार का होता है तो उन्होंने साड़े तीन किलो के जयरात कुछ ही पुलिस को जमा किये हैं वाई सुत्रों की माने तो एक और ताबे की नाद निकली थी। उसमें क्या था कहा गई वह नाद किसी को पता नहीं। खेर ये एक अफवा भी हो सकती है। ये सच भी तो इंतिजार करते हैं दूसरे वीडियो के वाइरल होने का। वाई ये अवाद ही वाई देखों अफिराज काल दो इसमें नमत्राइबी कि यहान भी राग रहे हों। वाई वीडियों तो पानेंगे। सब्सक्राइब करें तो पूरा मामला क्या है और क्या है फाकिकात सुसारी गाव में जो कैलाईश मुकाती है इन्होंने सुभास भावसार से प्लाट खरी दा था एक साल बेल गेड़ साल बेल उसकी पांची मेने पहले देश्टी कराई है और उस प्लाट पर वो अपना मकान करने के लिए जब जिस्वी से खुदाई कर रहे थे तो कुछ चांदी की पुराने जवरात मिले हैं और वहां पर काफी विर्बार थी तो यह जो कुछ भीड़ने भी वहां से जवरात उठाय थे उसके बाद एक कैलाईश जो मुकाती है इन्होंने थाने पर लाक को जवरा खुल गया खुल गया खुल गया मारूती इंटीरियर एंड कंसल्टेंट प्रतिस्थान खुल गया जी हां आपके शहर रीवा में मारूती इंटीरियर एंड कंसल्टेंट जी यस 108 आश्रवाद प्लाजा धेकहा में खुल गया हम सिर्फ घर नहीं बनाते हैं हम बनाते हैं आ पॉर्डिवलर की चल, फॉल सीलिंग, वाल पेपर, 3D डिजाइन की सेवाएं उपलत, एक बार सेवा का उसर जरूर प्रदान करें, मारोती इंटीरियर एंड कंसल्टेंट आश्रवाद प्लाजा दे कहा, रीवा